Hello friends, welcome to my channel. आज की वीडियो में हम देख रहे हैं nursing care plan for patient with psychiatric disorder. तो ये जो एनसीपी है ये टॉपिक depression पे है और r Sreevani की जो रिकॉर्ड बुक है, practical file है, उसका ये पीडीएफ है। तो सबसे पहले आइडेंटिफिकेशन डाटा लिखना होता है, ये आप लोगों को भी पता है, और पेशेंट का इसमें नाम वगैरह सब कुछ लिख लेना है। यहाँ पे एक चीज़ मिसिंग है, इन्फॉर्मेंट। तो इन्फॉर्मेंट में जो भी पेशेंट के साथ में आया हुआ है, जैसे कि जिसने एडमिशन कराई, जो उनके साथ में कोई रिलेटिव वगैरह थे, स्पाउस, उनके बच्चे, उनके मम्मी पापा, जो भी थे इन्फॉर्मेंट में, वो आप लिख सकते हो। ब्रदर, सिस्टर, वाइफ, हस्बैंड, कोई भी उनके बारे में लिख सकते हो, उनका नाम लिख सकते हो। फिर आपको इन्फॉर्मेशन जो प्रोवाइड हुई वो कैसी थी, इरिलेवेंट थी, रिलेवेंट, एडिक्वेट, इनएडिक्वेट, वो आप यहाँ पे लिखोगे। पेशेंट की चीफ कंप्लेंट्स हम लोग लिखेंगे, क्या कंप्लेंट करके वो आया हुआ है। तो हमारा जो डायग्नोस है वैसे वो depression का है, तो इसमें लेक ऑफ स्लीप है, हेडेक भी है, लेक ऑफ इंटरेस्ट है, ये सारी मेन जो प्रॉब्लम है पेशेंट को है। असाइनमेंट नंबर ग्यारह है ये, मैंने आपको बताया क्या असाइनमेंट ग्यारह है ये। हिस्ट्री ऑफ प्रेजेंट इलनेस लिखनी है, प्रेजेंट में यानी कि उसे क्या क्या दिक्कतें हैं वो सब यहाँ पे हमने लिखी हुई हैं। और दोस्तों प्लेलिस्ट भी देखा करो और डिस्क्रिप्शन बॉक्स जो है वो भी देखा करो, आपकी काफ़ी सारी रिक्वायरमेंट आपको वहीं पे मिल जाएंगी। जैसे कि आजकल डिमांड आ रही है कि r Sreevani की practical Record Book देखना चाहते हैं, तो मैं उन वीडियोस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे देती हूँ, जो भी आपके इसमें, अ, यानी कि असाइनमेंट्स है r Sreevani में, तो वो डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। उसके बाद ये सारा प्रेजेंट हिस्ट्री है पेशेंट की, जो जो से प्रॉब्लम है प्रेजेंट में, मूड डिस्टर्बेंस है, disorder of thinking, disturbance in behaviour. अब चलते हैं आगे। लेक ऑफ इंटरेस्ट है, पुअर एपेटाइट पे है पेशेंट की, और इंसोमनिया भी है, apathic behaviour syndrome from a week, one week लिखना है इसे, वन लिखना है, वन, ठीक है, वन। मूड चेंजेस के बारे में आप बता सकते हो, रैपिड और ड्रामेटिक शिफ्ट इन इमोशन, और depressive feeling, suicidal thoughts, poor thinking and get a negative thought related to suicidal tendency due to fear and anxiety. Next है नर्वसनेस, तो इसमें लिखा है कि fear and suspiciousness of others and a strong nervous feeling. Nervousness यानी कि पेशेंट जो है वो सस्पिशियस, शक्की बिहेवियर भी है उसका अदर्स के लिए, और उसको फीलिंग होती है नर्वस फीलिंग, यानी कि नर्वस हो जाना, वो वाला फीलिंग है। अनयूजुअल बिहेवियर, तो इसमें अनकरेक्टरिस्टिक्स, पेक्यूलर बिहेवियर, तो यहाँ इसका मतलब है कि उसका जो बिहेवियर है वो बहुत ही अजीब है, नॉर्मल बिहेवियर से वियर्ड बिहेवियर को हम पेक्यूलर कहते हैं।
नेक्स्ट है past psychiatric and medical history. कोई पास्ट में पेशेंट की अगर हिस्ट्री रही है तो वो भी हम इसमें नोट करेंगे, साइकेट्रिक हिस्ट्री या फिर कोई मेडिकल हिस्ट्री रही है तो वो भी। यहाँ पर फैमिली हिस्ट्री में फैमिली मेम्बर्स के नेम लिखने हैं आपको, पेशेंट का क्या रिलेशन है उनके साथ वो सब आप लिखोगे। यहाँ पर फैमिली ट्री बनाया गया है जिसको कि जीनोग्राम भी कहते हैं, तो ये तो आसानी है बनाना। यहाँ पेशेंट जो भी चीज़ें बनाई गई हैं वो सब बता देनी है कैसे कैसे है। फिर नेक्स्ट है पर्सनल हिस्ट्री, तो उसमें pre natal history, childhood, education, play history, emotional problem, adolescent, puberty, obstetric, ये सारी ही हिस्ट्री पेशेंट की लिखनी है। साइकेट्रिक जब एनसीपी हम बनाते हैं तो सारी हिस्ट्री हम पुरानी हिस्ट्री से लेकर के जितनी भी बीच वाली हिस्ट्री है वो सब लिखना होता है, मेन कॉज पता करने के लिए, प्रॉब्लम के को जानने के लिए। फिर मैरिटल हिस्ट्री भी आप देखोगे, प्री मॉर्बिड पर्सनैलिटी कैसी है पेशेंट की, तो एंडोमॉर्फिक जैसे भी उसकी पर्सनैलिटी है पेशेंट की वो हम यहाँ पे लिखते हैं। तो क्या होता है कि एंडोमॉर्फिक जो होते हैं ना, तीन टाइप के पर्सनैलिटी हम पढ़ते हैं जब साइकोलॉजी पढ़ते हैं, अलग-अलग तरह के उसमें सभी ने अपने हिसाब से पर्सनैलिटी को डिस्क्राइब किया हुआ है। तो उसमें एंडोमॉर्फिक, एक्सोमॉर्फिक, मीजोमॉर्फिक इस तरह से भी हम पढ़ते हैं। तो हमारे पेशेंट की जो पर्सनैलिटी एंडोमॉर्फिक जो गोल मटोल मोटे से लोग होते हैं, मीजोमॉर्फिक जो मस्कुलर होते हैं, और एक्टोमॉर्फिक जो लीन एंड थिन पतले वाले लोग होते हैं। तो इस तरह से पर्सनैलिटी को अलग-अलग तरह से जो भी स्कॉलर्स हैं उन्होंने अपने हिसाब से डिस्क्राइब किया पर्सनैलिटी को भी। फिर है फिजिकल एग्जामिनेशन, इसमें जनरल एग्जामिनेशन हम करेंगे, पेशेंट का टेम्परेचर, पल्स, रेस्पिरेशन, बीपी सब कुछ ये पैरामीटर्स हम चेक करते हैं। नेक्स्ट है ये फिजिकल एग्जामिनेशन में ही है C V C V S peripheral pulsation हम देखेंगे, respiratory system, GI system, musculoskeletal, lymph node, breast. Physical examination आप करोगे, जैसे कि फीमेल है ना तब आपको ये लिखना ही नहीं तो आप इसमें नील लिख सकते हो, नो ऐसे लिखने की ज़रूरत नहीं है। फिर पेल्विक एग्जामिनेशन है नेक्स्ट, अदर साइन है कोई बॉडी पर तो वो लिखेंगे, समरी करेंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर पेशेंट की जो ऑर्गन वाली कंडीशन है, ऑर्गेनिक सिस्टम जो इंटरनल ऑर्गन है, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, नॉर्मल है, गुड है। जो टेस्ट पेशेंट के हुए हैं वो आपको लिखना है, इसमें इन्वेस्टिगेशन लिखी गई है, जो ब्लड इन्वेस्टिगेशन है वो। यहाँ पर मेंटल स्टेटस एग्जामिनेशन, साइकेट्रिक के जो एनसीपी हम बनाते हैं उसमें फिजिकल एग्जामिनेशन थोड़ा लिखते हैं हम, इतना नहीं करते हैं, मेन मेन लिखते हैं, और मेंटल स्टेटस एग्जामिनेशन इसमें ज़रूरी रहता है। तो जनरल अपीयरेंस भी बिहेवियर ये पहले इसमें आएगा।
उसके बाद ये कंटिन्यूशन में है। लेवल ऑफ ग्रूमिंग आप देखोगे, लेवल ऑफ क्लीनलीनेस, कॉन्शियसनेस कैसा है पेशेंट आपका, कॉन्शियस, अनकॉन्शियस, सेमी कॉन्शियस, और mode of entry, behaviour, cooperative, eye to eye contact, psychomotor activity, rapport, फिर जेस्चरिंग, पोस्चरिंग, ये सारी चीज़ें हम इसमें लिखेंगे जो मेंटल स्टेटस एग्जामिनेशन है। हेलुसिनेशन, हेलुसिनेटरी बिहेवियर, कुछ भी लगता है कि उनको हेलुसिनेशन जैसी कोई प्रॉब्लम है तो आप लिख सकते हो कि हाँ हेलुसिनेशन है। कुछ भी अब जैसे कि विदाउट स्टिमुलाई कुछ भी दिखना या सुनना या महसूस होना, कुछ सूंघना, किसी तरह की स्मेल, तो अलग-अलग तरह का हेलुसिनेशन हो सकता है। डिल्यूजन भी प्रेजेंट लिखा है इसमें, थॉट्स का प्रॉब्लम है ये। उसके बाद आप स्पीच देखोगे पेशेंट की, स्पीच का पूरा इसमें initiation, reaction time, rate, productivity, volume, tone, ये सब हम इसमें नोट करेंगे। एक एक फर्दर पॉइंट्स बनाए गए हैं। मूड एंड अफेक्ट देखना है, subjective, objective, predominant mood state. Next है थॉट। नेक्स्ट हम परसेप्शन देखेंगे पेशेंट का, इसमें इल्यूजन एंड हेलुसिनेशन दोनों को देखेंगे। हेलुसिनेशन प्रेजेंट है, इल्यूजन नहीं प्रेजेंट है पेशेंट में, तो ये उसी का कंटिन्यूशन में आ रहा है। कॉग्निटिव फंक्शन देखेंगे नेक्स्ट हम, इसमें कॉन्शियसनेस, ओरिएंटेशन और अटेंशन देखते हैं। फिर आप मेमोरी देखोगे पेशेंट की। फिर इसमें आता है हमारा जो पूरा ही कंसंट्रेशन के अंदर में चीज़ें आ रही हैं ये, तो जजमेंट, ये चीज़ें हम नोट करते हैं। उसके बाद इनसाइट देखोगे आप, इनसाइट के अंदर तीन ग्रेड दी जाती हैं। इनसाइट यानी कि अपनी प्रॉब्लम के बारे में अवेयर होना या फिर नहीं अवेयर होना। यहाँ पर नर्सिंग मैनेजमेंट शुरू हो जाती है, जिसमें कि आप असेसमेंट करोगे सबसे पहले objective data and subjective data. फिर हम बनाते हैं nursing diagnosis according to condition कि पेशेंट को क्या डायग्नोस हुआ है उसके हिसाब से उसके साइन एंड सिम्टम के आधार पे ही डायग्नोसिस बनाए जाएंगे। इसमें altered thought process as evidence by perceptual disturbance like hallucination, impaired verbal communication related to disorder of thinking process, poor judgment, self care deficit related to cognitive impairment and perceptual disorder.
फिर इसको नर्सिंग प्रोसेस बना करके पूरा एक्सप्लेन करना है एक एक डायग्नोस को। सबसे पहले हम असेस करेंगे, नर्सिंग डायग्नोस बनाएंगे, गोल रखेंगे हमारा, सेट करेंगे ऑब्जेक्टिव को कि जो थॉट प्रोसेस है उसे हमें इम्प्रूव करना है। उसके लिए हम इंटरवेंशन इम्प्लीमेंटेशन करेंगे, अपना जो प्लान है उसका रैशनल बताएंगे और इवेलुएशन करेंगे, ठीक है। फिर नेक्स्ट डायग्नोसिस सेकंड वाला ये, तो इसमें इम्पेयर्ड वर्बल कम्युनिकेशन का है। तो कम्युनिकेशन की जो टेक्निक्स हैं, कम्युनिकेशन की जो प्रॉब्लम है उसे हम नॉर्मल करेंगे to gain confidence during communication effectively with others. इसमें भी कंप्लीट एक्सप्लेनेशन है। नेक्स्ट आपका third diagnosis self care deficit का, तो सेल्फ केयर डेफिसिट की प्रॉब्लम है तो उसका गोल है कि इम्प्रूव करना है। इसमें पेशेंट के लिए हम क्या-क्या चीज़ें कर सकते हैं, उसका हेल्प कर सकते हैं, सेल्फ केयर में थोड़ा सा हेल्प करना है और थोड़ा इनकरेज भी करना है पेशेंट को सेल्फ केयर के लिए। लास्ट में हम मेडिसिन्स के नाम लिखते हैं जो पेशेंट को मेडिसिन्स दी जा रही हैं। तो इसमें डाइजीपाम, हेलोपेरिडोल, क्लोरप्रोमाजिन, ये मेडिसिन्स पेशेंट को दी जा रही हैं, जो कि डाइजीपाम एक सीडेटिव है, हेलोपेरिडोल एंटीसाइकोटिक है। इसमें आप इस जगह पे, इस जगह पे एक मेडिसिन होती है सिटालोप्राम या फिर ई सिटालोप्राम, वो भी आप लिख सकते हो 2.5 एम जी करके, ठीक है, इस जगह पे लिख सकते हो। वो एक, अ, एंटी डिप्रेसेंट मेडिसिन है। यहाँ पर आप हेल्थ एजुकेशन लिखोगे, फिर आपको कंक्लूज़न कर लेना है, ठीक है। और ये हमने लिखा हुआ है, देखो यहाँ पे लास्ट में इस तरह का ये फॉर्मेट ही पूरा बना बनाया है, बस इसको फिल ही करना है। आपके पास भी ये बुक होगी तो आपको बस इतना ही ये फिल करना है चीज़ों को। बाकी ये चीज़ें टीचर के लिए होती हैं, वो नंबर आपको देंगे इसमें, वो आपका काम का चीज़ नहीं है। तो ये था हमारा आज का एनसीपी। इस एनसीपी की हेल्प से और अगर एनसीपी दूसरे आप बना रहे हो वो भी आप बना सकते हो। थोड़ा सा आपको साइन एंड सिम्टम का ध्यान में रखना है, कंप्लेंट्स जो हैं पेशेंट की, chief complaints, medical history, nursing diagnosis, है ना, और मेडिसिन्स का आपको थोड़ा ध्यान रखना है कि उनमें थोड़ा सा हल्का फुल्का हेर फेर होता है कंडीशन के हिसाब से। तो थैंक यू। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स देख लेना, उसमें मैं आपके अदर वीडियोस के लिंक प्रोवाइड आपको करूँगी। प्लेलिस्ट चैनल की देख लेना। Thank you.